भूख लगी हो और ये करारी सी क्रिस्पी सी पूड़ी आपके सामने आ जाए चावल की और उसके साथ में और टमाटर आलू की चटाकेदार एकदम सब्ज़ी चटपटी सी। कितना मज़ा आएगा क्रिस्पी पूड़ी और उसके साथ में सब्ज़ी चटपटी। सोच कर ही देखिए आपके मुंह में पानी डेफिनेटली आ गया होगा। तो चलिए बनाएंगे कैसे ये मस्त सी पूड़ी। उसके लिए चावल का आटा लेना है एक कप। एक कप मैंने चावल का आटा लिया और उसके साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर रवा। रवा की क्वांटिटी आधी रखनी है, जितना चावल का आटा है तो आधा कप रवा ले लिया है। और उसके साथ में यहाँ पर उसमें जो मसाले जाएंगे वो है प्याज, लहसुन और हरी मिर्च। उसे चॉप कर लेना है बारीक। तो मैंने चॉपर में डाल के उसे बारीक कर लिया था। यहाँ पर तेल डाला, उसमें जीरा डाल दिया और उसमें करी लीव्स और कुछ हरी मिर्च को थोड़ा छोटा काट के डालिए। मैंने कुछ दोनों साथ चीज़ें साथ में बनाई थी तो स्विच हो गई थी चीज़ें, जो इसमें डालनी थी वो उसमें डाल दी और इस जो सब्ज़ी वाली थी वो पूड़ी में चली गई, पूड़ी वाली सब्ज़ी में आ गई। प्याज को डाल के थोड़ा भून लीजिए, वो जब ट्रांसपेरेंट हो जाए तभी उसमें एक कप डाल दीजिए पानी और पानी को थोड़ा बॉयल होने तक वेट kijiye. उसमें डाल दीजिए नमक और चिली फ्लेक्स। जब वो बॉयल होने लगे तभी वो जो मिक्स करके रखा था रवा और चावल का आटा वो इसमें मिक्स कर दीजिए। थोड़ा थोड़ा ऐड करिए और ऐसे चलाते रहिए जिससे कि उसमें लम्स ना आ जाए। तो इस तरीके से चलाते हुए इस जब इस कंसिस्टेंसी पे आ जाएगा तभी उसे उतार कर पैन में रख किसी अलग बर्तन में रख दीजिए और जब वो ठंडा हो जाए तभी उसका एक आटा मार लीजिए। तो आटा इस तरीके का होगा जिससे कि वो इजीली पूड़ी बन सके। और यहाँ पर मैं उसे इस तरीके से धीमे धीमे संभाल कर बेल लेना है। ये स्टिक तो नहीं होता है, हाँ तो बिल तो इजीली जाता ही है। तो बस आप इसी तरीके से उसकी थोड़ी मोटी सी पूड़ी बेल लीजिए। इस तरीके की पूड़ी बेल गई, ऐसी सारी पूड़ियाँ मैंने बेल ली। और उसके बाद तेल को kijiye गर्म और यहाँ पर तेल में मैंने डाल दिया है पूड़ी को। अभी तेल थोड़ा सा गर्म है तो उसके बाद में जब एक दो पूड़ी और जाएंगी तो सेट हो जाएगा। यहाँ पर बीच बीच में से उलटते पलटते रहिए और पूड़ी जब ब्राउन कलर की हो जाए, हल्की गोल्डन ब्राउन, तभी उसे निकाल लीजिए। तो इस तरीके से पूड़ी बनके हो गई है रेडी। अभी उसके लिए सब्जी बना लेती हैं। सब्जी के लिए तेल गर्म kijiye, उसमें जीरा डालिए और करी लीव्स डाल दीजिए, हरी मिर्च डाल दीजिए, प्याज डाल दीजिए। वो जब भुन जाए तभी उसमें टमाटर डाल दीजिए और टमाटर को सही से भून लेना है। तो इस तरीके से चला के मैं उसे थोड़ी देर में कवर कर दूँगी जिससे कि टमाटर अच्छे तरीके से कुक हो जाएँ। और यहाँ पर उसमें मैंने डाल दिया है हल्दी पाउडर और मिर्च का पाउडर। ये दोनों डालकर और थोड़ी देर और चला लेना है। जब भी टमाटर में से तेल सेपरेट हो जाएगा तभी इसमें डालने हैं बॉईल किए हुए पोटैटोज़। तो मैंने यहाँ पर इसे कवर कर दिया है। अभी देखिए टमाटर एकदम प्रॉपरली गल चुके हैं। तो इसमें ये जो आलू रखे थे वो मैंने डाल दिए बॉईल किए हुए। अभी ये चलाने के बाद में इसमें कोई बहुत टाइम लगता नहीं है, फटाफट सब्ज़ी बन जाती है। तो इस तरीके से चलाने के बाद में इसमें थोड़ा पानी डाल देंगे। तो पानी डाल दिया, अभी बस उसे कर देना है मिक्स। तो यहाँ पर उसे सही से मिक्स कर दीजिए। मुझे थोड़ा सा पानी और कम लगा, मैंने थोड़ा पानी और डाल दिया और यहाँ पर डाल दिया नमक। और नमक के साथ में जब वो बॉयल हो गया तभी डाल दिया हरा धनिया भी सब्जी बनकर हो गई है रेडी। तो अभी आप इसके साथ में पूड़ी के साथ में खाइए और इन्जॉय kijiye और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। ये recipe आपने अगर नहीं ट्राई की एक बार ज़रूर ट्राई kijiye, बड़ी अच्छी लगती है पूड़ी के साथ में ये वाली सब्जी।